नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने शुक्रवार को योगी आदित्यनाथ सरकार पर जमकर हमला बोला। दरअसल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि जो लोग ये दावा करते हैं कि उन्होंने यूपी को नंबर वन बना दिया है, असल में वो सूबे को कस्टडी में मौत, भुखमरी, किसान आत्महत्या, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को बेचने और जिंदा गाय को दफन करने के मामलों में नंबर वन तक ले गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि क्या कोई ये सोच सकता है कि जिंदा गाय को दफन किया जा सकता है। अखिलेश ने सवाल दागते हुए कहा कि कौन से क्षेत्र में यूपी नंबर वन है। यूपी में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं बल्कि ईज ऑफ डूइंग क्राइम है। और सड़कों की हालत देखिए, अगर आप उद्घाटन के वक्त नई बनी सड़क पर नारियल फोड़ेंगे तो नारियल नहीं बल्कि सड़क टूट जाएगी। केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा टेनी पर भी हमला बोलते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि मोदी सरकार को उन्हें सस्पेंड कर देना चाहिए। इस दौरान मुख्यमंत्री को ये बताना चाहिए कि वो कब अपने फेवरेट बुलडोजर को लखीमपुर खीरी लेकर जा रहे हैं। सपा सुप्रीमो ने हमला बोलते हुए आगे कहा कि बीजेपी ने जनता को दिक्कत, किल्लत और जिल्लत के अलावा कुछ नहीं दिया। किसानों को खाद नहीं मिलने की वजह से दिक्कत हो रही है। सरकार कहती है कि ऑक्सीजन की कमी से किसी ना किसी की मौत नहीं हुई, लेकिन लोग अस्पताल से शमशान तक लाइन लगाए रहे। इससे बड़ा झूठ कोई नहीं हो सकता। सरकार ने लोगों को अनाथ करके छोड़ दिया है। जनता ने मन बना लिया है कि इस बार इस सरकार को हटाना है। जिस तरह से कोरोना ने कोरोना काल में लोगों की जान गई है, एक परिवार वाला ही समझ सकता है, जिसका परिवार नहीं वो नहीं समझ सकता। तो वहीं केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने यूपी राजधानी लखनऊ में बीजेपी और निषाद पार्टी की संयुक्त रैली को संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भाई संजय निषाद बीजेपी के साथ जुड़े और निषाद समाज गांव-गांव से निकलकर हर बूथ पर जाकर कमल का संदेश लेकर गया और देखते ही देखते दो तिहाई बहुमत से पीएम मोदी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का काम किया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने यह भी दावा किया और दावा करते हुए कहा कि योगी आदित्यनाथ ने राज्य से गुंडों और माफियाओं का सफाया कर दिया है, जबकि समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी उनकी रक्षा करते थे। शाह ने कहा कि मैं आप सभी को पूछना चाहता हूं कि ये सपा, बसपा, कांग्रेस ने कई सालों तक देश और प्रदेश में शासन किया है, आपको क्या दिया? पीएम मोदी की सरकार ने गरीबों के जीवन स्तर उठाने के लिए गैस, शौचालय, घर, स्वास्थ्य बीमा जैसे अनेक सुविधाएं दी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सपा, बसपा, कांग्रेस ने कई वर्षों तक देश और उत्तर प्रदेश में शासन किया है, लेकिन गरीबों के घर में ना रसोई गैस पहुंची, ना शौचालय बना। अमित शाह ने आगे आरोप लगाते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में सपा बसपा की सरकारें बनी तो उन्होंने सिर्फ अपनी जाति के लोगों के लिए काम किया है। सभी पिछड़ी जातियों, सभी गरीबों के हित में काम नरेंद्र मोदी ने किया है। ऐसे में सालों से अलग अलग मंत्रालय बनाने की मांग की गई थी। दो हज़ार उन्नीस में मोदी जी ने पिछड़े समाज को और समाज के लिए एक अलग मंत्रालय बनाकर उस मांग को पूरा किया। तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास करने वाले हैं। शिलान्यास कार्यक्रम शाहजहांपुर में आयोजित किया जाएगा, जहां मेरठ से प्रयागराज तक जाने वाले इस एक्सप्रेसवे की लंबाई करीब पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर होगी। इसके निर्माण पर छत्तीस हजार दो सौ करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान जताया गया। बन जाने के बाद ये देश का दूसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इससे पहले सोलह नवंबर को यूपी की राजधानी लखनऊ के बिहार सीमा से सटे गाजीपुर को जोड़ने वाले पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का भी लोकार्पण किया था। गंगा एक्सप्रेसवे मेरठ और बुलंदशहर मार्ग यानी कि एन एच तीन सौ चौंतीस पर स्थित मेरठ जिले के बिजौली गांव से शुरू होगा। ये प्रयागराज जिले के जूड़ापुर दांदू गांव में एन एच उन्नीस पर बने बाईपास के पास खत्म होगा। गंगा एक्सप्रेसवे करीब पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा होगा। साथ ही इसे छह लेन का बनाया जाएगा। जरूरत पड़ने पर इसे बढ़कर बढ़ाकर आठ लेन तक का भी किया जा सकेगा। गंगा एक्सप्रेसवे पर गाड़ियां एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आसानी से फर्राटा भर सकेंगी। साथ ही आपको बताते चलें कि मुख्य सड़क के साथ साथ तीन दशमलव सात पांच मीटर चौड़ी सर्विस लेन भी बनाई जाएगी। इस परियोजना में करीब एक सौ चालीस नदियां, धाराएं, नहर और नाले आएंगे। साथ ही आपको बता दें, आपातकाल स्थिति में विमानों की लैंडिंग के लिए शाहजहांपुर में तीन दशमलव पांच किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी भी बनाई जाएगी। गंगा एक्सप्रेसवे पर मेरठ और प्रयागराज में दो मुख्य टोल प्लाजा होंगे। इसके अलावा इस एक्सप्रेसवे पर पंद्रह रैंप टोल प्लाजा भी बनाए जाएंगे। ये यूपी का सबसे लंबा और देश का दूसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। ये एक्सप्रेसवे प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्रों को पूर्वी क्षेत्रों से जोड़ेगा। साथ ही ये प्रदेश के बारह जिलों यानी कि मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और प्रयागराज से होकर गुजरेगा। मेरठ से प्रयागराज तक इस एक्सप्रेसवे से कुल पाँच सौ उन्नीस गांव जुड़ेंगे और इसके बन जाने के बाद लखनऊ से मेरठ की दूरी पांच घंटे रह जाएगी। ये वही एक्सप्रेसवे है और ये मेरठ से प्रयागराज तक का सफर करीब सात घंटे में पूरा किया जा सकेगा। अभी इसमें करीब बारह घंटे का समय लगता था। ऐसे में गंगा एक्सप्रेसवे निर्माण पर छत्तीस हजार दो सौ करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान जताया गया। इस एक्सप्रेसवे के लिए जरूर चौरानवे फीसदी जमीन खरीदी जा चुकी है। साथ ही इस समय उत्तर प्रदेश में चार एक्सप्रेसवे हैं और इसमें से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे तीन सौ चालीस दशमलव आठ दो किलोमीटर लंबा है, तो वहीं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे तीन सौ दो दशमलव दो दो किलोमीटर लंबा है, जबकि यमुना एक्सप्रेसवे एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच तीन किलोमीटर और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबा है और अभी बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर काम भी चल रहा है। इन एक्सप्रेसवे में से तीन पर इमरजेंसी में विमानों को उतारने के लिए एक एयर स्ट्रिप भी बनाई गई है। इनमें से यमुना एक्सप्रेसवे पर मथुरा के पास, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर बंगरमऊ के पास और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर सुल्तानपुर के पास एयर स्ट्रिप बनाई गई। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोकार्पण करने के लिए जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे तो उनका विमान इसी एयर स्ट्रिप पर उतारा गया था। और रुख करेंगे अगली खबर की ओर, जहां कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रमेश कुमार के बयान के बाद अब एक और राजनेता का शर्मनाक बयान सामने आया। समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान बर्क ने कहा है कि लड़कियों की शादी की उम्र सीमा बढ़ाने से वो और ज्यादा आवारगी करेंगी। कल कैबिनेट ने लड़कियों की शादी की उम्र की सीमा लड़कों के बराबर यानी इक्कीस साल करने वाले प्रस्ताव को मंजूरी दी है और इसी पर प्रतिक्रिया देते हुए शफीकुर रहमान ने यह बयान दिया। इससे पहले कर्नाटक कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कर्नाटक विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष रमेश कुमार का भी मर्यादा तार तार करने वाला एक बयान सामने आया था। उन्होंने कर्नाटक विधानसभा में पचल पर खड़े होकर बलात्कार जैसे गंभीर मुद्दे पर अमर्यादित टिप्पणी की थी। बता दें कि संभल से समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान बर्क भी अपने बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में आते रहे हैं। इससे पहले भी उन्होंने अफगानिस्तान में तालिबान पर कब्जे की तुलना भारत में ब्रिटिश राज से कर दी थी। सपा सांसद शफीकुर रहमान बर्क ने आगे कहा था कि हिंदुस्तान में जब अंग्रेजों का शासन था और उन्हें हटाने के लिए हमने संघर्ष किया, ठीक उसी तरह तालिबान ने भी अपने देश को आजाद किया है। और वहीं उन्नीस दिसंबर से बीजेपी जन विश्वास यात्रा की शुरुआत करेगी। उत्तर प्रदेश के सभी छह क्षेत्रों में निकाली जाएगी ये यात्रा। साथ ही आपको बता दें कि उन्नीस दिसंबर को अवध क्षेत्र से यात्रा की शुरुआत बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डा अंबेडकर नगर से करेंगे। उन्नीस को ही कानपुर क्षेत्र की यात्रा की शुरुआत रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बिठूर से करेंगे। बीस दिसंबर को काशी क्षेत्र की यात्रा की शुरुआत होगी और हर वोटर और समाज के हर तबके तक पहुंचने के लिए दिसंबर के तीसरे सप्ताह तक यूपी में भारतीय जनता पार्टी रथ यात्रा निकालने की तैयारी कर रही है। अभी तक की तैयारियों के मुताबिक आपको बता दें कि छह अलग अलग रूट पर रथ यात्राएं निकाली जाएंगी जो यूपी के हर विधानसभा को कवर करेंगी। रथ यात्राओं के छह रूट को फाइनल कर लिया गया है। साथ ही अलग अलग स्थानों पर इन रथ यात्राओं में केंद्र और प्रदेश सरकार के मंत्री भी शामिल होंगे। इस यात्रा में केंद्र की मोदी सरकार और यूपी की योगी सरकार की उपलब्धियों को जनता को बताया जाएगा। अभी तक की तैयारियों के मुताबिक ये रथ यात्रा पंद्रह दिन तक चलाई जाएगी। इन सभी छह जगहों पर छह रथ यात्राओं का समापन लखनऊ में कराने की तैयारी भी चल रही है, जहां एक बड़ी रैली आयोजित की जाएगी। दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव से पहले दो हज़ार सोलह नवंबर में भी अखिलेश सरकार के खिलाफ बीजेपी ने चार परिवर्तन यात्राएं निकाली थी, जिसकी शुरुआत गृह मंत्री और तत्कालीन बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने सहारनपुर से की थी। और इस बार भी बीजेपी फिर से एक बार रथ यात्राओं के जरिए फिर एक बार जीत को दोहराना चाहती है।
और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और महासचिव प्रियंका गांधी शनिवार अठारह दिसंबर को अमेठी के जगदीशपुर से हारीमऊ गांव तक की छह किलोमीटर की पदयात्रा करेंगे। कांग्रेस की जिला इकाई के प्रवक्ता अरविंद चतुर्वेदी ने शुक्रवार को बताया है कि अठारह दिसंबर को सुबह लखनऊ के अमौसी हवाई अड्डे पर पहुंचने के बाद राहुल और प्रियंका सड़क मार्ग से अमेठी जाएंगे। वो यहां पर अति आरक्षित विधानसभा सीट जगदीशपुर के रामलीला मैदान से हरिमऊ गांव तक मोदी सरकार की नीतियों के विरोध में आयोजित करीब छह किलोमीटर की पदयात्रा में हिस्सा लेंगे। उन्होंने ये भी बताया कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का अमेठी दौरा एक दिवसीय होगा। पदयात्रा के समापन स्थल हरिमऊ में वो एक सभा भी संबोधित करेंगे। साथ ही राहुल और प्रियंका की पदयात्रा को सफल बनाने के लिए कांग्रेस ने पूरी ताकत झोंक दी है। लंबे अरसे बाद अमेठी आ रहे राहुल गांधी के स्वागत के लिए कांग्रेस कार्यकर्ता कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। राहुल और प्रियंका के स्वागत में जगह जगह पर स्वागत द्वार बनाए गए। साथ ही उत्तर प्रदेश कांग्रेस समिति के सदस्य नरेंद्र मिश्र ने कहा कि राहुल और प्रियंका का अमेठी से परिवार जैसा रिश्ता है। वो हमेशा अमेठी और यहाँ के लोगों के लिए सोचते और काम करते हैं। कोरोना काल में भी वो अपने इस परिवार की मदद के लिए सबसे आगे रहे। गौरतलब है कि जगदीशपुर विधानसभा सीट आरक्षित है और यहां से भाजपा के सुरेश पासी विधायक है, जो कि प्रदेश सरकार में मंत्री भी हैं। राहुल गांधी दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में भाजपा की स्मृति ईरानी से हारने के बाद दूसरी बार अमेठी के दौरे पर आ रहे हैं। राहुल गांधी पंद्रह सालों तक यहां से सांसद रहे हैं। आगे बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां पर गाजियाबाद और मेरठ से दिल्ली की तरफ जाने वाले वाहन चालकों और यात्रियों को इस क्रिसमस से दो सहूलियतें मिलने जा रही हैं। दरअसल पच्चीस दिसंबर से गाजियाबाद से दिल्ली के बीच इलेक्ट्रिक बसों का संचालन शुरू किया जाएगा। साथ ही अब दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे से किसान हट चुके हैं। ऐसे में लोगों का समय और पैसा दोनों बचेगा। इस तरह से लोगों की यात्रा सुविधाजनक होने जा रही है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ में पहले ही इलेक्ट्रिक बसों का उद्घाटन कर चुके हैं और अब उन बसों के दौड़ने का समय तय हो चुका है। जानकारी के मुताबिक गाजियाबाद शहर में इलेक्ट्रिक बस चलाने के लिए अकबरपुर, बहरामपुर में इलेक्ट्रिक बसों का डिपो भी तैयार किया गया। इसमें बीस चार्जिंग स्टेशन लगाए जाने हैं। बता दें कि शहर में अलग अलग रूटों पर कुल पचास बसें चलाई जानी हैं, लेकिन गाजियाबाद को पहले चरण में चार रूट पर केवल बीस बसों की ही आवंटन की गई है। साथ ही शेष बसें कुछ महीने बाद मिलेंगी और नगर आयुक्त महेंद्र सिंह तंवर ने बताया कि पच्चीस दिसंबर से बसों को चलाने की तैयारी है। तीस इलेक्ट्रिक बसें बाद में मिलेंगी और उन्होंने ये भी बताया कि शासन से बसों को चलवाने का आदेश आ चुका है। ज्ञात हो कि यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए चारों रूट पर प्रत्येक आधे घंटे में इलेक्ट्रिक बस मिलेगी। तो वहीं चारों रूट पर किलोमीटर के हिसाब से बसों की संख्या और बस स्टॉप भी बनाए गए हैं। प्रत्येक रूट पर ढाई किलोमीटर की दूरी पर बस स्टॉप बनाया गया है, जहां से यात्री आसानी के साथ अपनी बस सेवा का लाभ उठा सकेंगे। ये भी आपको बता दें कि बस एक बार चार्ज होने के बाद करीब दो सौ किलोमीटर तक चल सकती है। खबर मुरादाबाद से है, जहां पर युवती के साथ छेड़छाड़ करने वाले तीन युवकों की गांव वालों ने जमकर पिटाई कर दी। तो वहीं इस घटना का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। दरअसल ग्रामीणों ने पेड़ से बांधकर घंटों तक मारपीट की। इस मामले में गांव की ही एक युवती ने तीन युवकों पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया था। बहरहाल वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने युवती की तरफ से छेड़छाड़ और युवकों की तरफ से मारपीट का मुकदमा दर्ज कर लिया है। साथ ही आगे की कार्रवाई की जा रही है। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि तीन युवकों को गांव वालों की ओर से पीटने की ये सजा देने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। पूरा मामला मुरादाबाद जनपद के मूढ़ापाड़े थाना क्षेत्र के गांव की एक युवती का है, जिसने पड़ोस के ही गांव दौलरा के तीन युवकों पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया था। आरोप है कि मुंडापाड़ा थाना इलाके में इस गांव में युवती और किशोरियों के साथ पिछले कुछ समय से छेड़खानी की घटनाएं लगातार हो रही थी। गुस्साए गांव वालों ने इन लोगों को पकड़कर पेड़ से बांध दिया और उसके बाद जमकर इन तीनों की पिटाई की गई। तीन युवकों को बंधक बनाकर मारपीट करते हुए इसका एक वीडियो भी बनाया गया, जिसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया है। वायरल वीडियो में दिख रहे इन तीनों को रात के समय बांधकर बंधक बनाकर पिटाई की गई। साथ ही इसमें युवतियां भी युवकों को चप्पलों से पीटती नजर आई।